जम्मू कश्मीर के गांदर बल में बड़े आतंकी हमले की वज़ा है ये Z-Mode प्रोजेक्ट भारत का ये प्रोजेक्ट आतंकियों को दरसल खटक रहा है आतंकी हमले में एक डॉक्टर और छे मजदूरों की मौत इसमें हो गई है आपको खबर मिली होगी ये सभी मजदूर मोधी सरकार के ड्रीम प्रोजेक्ट Z-Mode टनल में काम कर रहे थे मजदूर शाम को काम खतम करके मैस में खाना खाने के लिए जुटते हैं कि तब हत्यारों से लैस तीन आतंकियों उन्हें गोलियों से चलनी कर देते हैं Z-Mode टनल शुर्णगर से सोनमर्ग को जोड़ेगी जिससे साल भर सोनमर्ग जाना आसान हो जाएगा 2660 करोड की लागत से बनी ये दो लेन की टनल 6.5 किलो मीटर लंबी है टनल का काम लगभग पूरा हो चुका है राजनितिक रूप से भी ये भारत के लिए बहुत एहम है Z-Mode प्रजेक्ट को गगन गीर गाउं के पास बनाय जा रहा है टनल की खासियत है कि किसी भी मौसम में इसके जरिये सोनमर्ग तक जाय जा सकता है इसका नाम Z इसलिए है क्योंकि इसका शेप भी अंग्रेजी के Z letter के जैसा ही है टनल को 8500 फीट पर बनाय जा रहा है चलिए अब आपको इस टनल का इतिहास भी बताते है साल 2012 में Border Roads Organization ने पहली बार इस टनल की कलपना की थी पहले इसका टेंडर Tunnel Way Limited को दिया गया था बाद में इस परियोजना को राष्ट्री राजमार्ग और बुनियादी धाचा विकास निगम लिमिटेड यानि की NHIDCL ने अपने कबजे मिले लिया दुबारा टेंडर निकला APCO InfroTech को टेंडर का टेंडर मिल भी गया इसी कमपनी ने Tunnel को अब बनाया भी है अगस 2023 में इस प्रोजेक्ट को बन जाना था लेकिन इसमें देरी हुई अब टनल लगभग पूरी तरीके से बन कर तयार है जम्मू कश्मीर चुनाव की वज़ह से इसका उदगाटन अभी तक नहीं हो पाया था जेट प्रोजेक्ट ना सिर्फ श्रीनगर को सोनमर्क से सिर्फ जोटा है बलकि राजनेतिक तोर पर भी ये आर्मी के लिए काफी एहम है इसके जरीए आर्मी लगदात में बॉर्डर पर जल्दी पहुँच सकती है देखा जाए तो 12,000 फीट की उचाई पर बन रहे जोजिला टनल के विकल्प के रूप में आर्मी इसका इस्तमाल करेगी सुरक्षा के लिहाज से इस टनल के जरीए द्रास, करगिलक और लेह रीजन में सेना की पहुँच आसान भी हो जाएगी टनल के बन जाने से भारती सेना को अब एर फोर्स की उतनी मदद की जरूरत भी नहीं पड़ेगी टनल के जरीए ट्रांसपोर्ट का काम भी काफी आसान हो जाएगा वेराल इस वीडियो पर आपके क्या प्रतिक्रिया है कॉमेंट बॉक्स में जरूर बताएं बाकि देश और धुनिया की तमाम खबरों के लिए सब्सक्राइब किजिए टीवी 9 डिजिटर नमस्कार